गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। हमारा आज का टॉपिक है डेस्कटॉप आइकन्स। इससे पहले हमने पढ़ा था Microsoft Windows, operating system and advantages of operating system. Okay, आज हम पढ़ेंगे डेस्कटॉप आइकन्स के बारे में। डेस्कटॉप आइकन्स कौन से होते हैं? ये रहा हमारा डेस्कटॉप, ये रहा हमारा डेस्कटॉप और ये रहे इसके अंदर आइकन्स। ठीक है, ये है हमारे डेस्कटॉप आइकन्स। ठीक है, डेस्कटॉप आइकन्स क्या होता है? विंडोज़ जो है क्या करती है, Windows uses icons to geographically represent geographically represent items such as programs and folders. Windows क्या करती है, आइकन्स को यूज़ करती है ज्योग्राफिकली रिप्रेजेंट करने के लिए आइटम्स को, प्रोग्राम्स को और फोल्डर्स को। ठीक है, this part of this is part of Windows G U I. ये क्या है, विंडोज़ का ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का पार्ट है। ठीक है, Windows are Windows and are really just pictures that depict the type of items they represent. The Windows desktop contains a range of desktop icons. Many of these icons are known as shortcuts or links to frequently used programs, folders and files. जो हमारे डेस्कटॉप पे आइकन्स होते हैं वो पिक्चर्स की फॉर्म में भी होते हैं। इनको जो है हम सिंगल माउस के क्लिक के ज़रिए भी ओपन कर सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर आइकन्स के अंदर फाइल्स बनी हुई होती है। डेस्कटॉप पे हम खुद से भी नई फाइल या फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। ओके, और जैसे हमने कोई फ़ाइल ओपन करी, जैसे हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन किया, तो हम उसको जो है उसका शॉर्टकट भी बना सकते हैं, ताकि हम उसको फाइल्स के अंदर ढूंढ के, अगर हमने कोई फ़ाइल जो है, जैसे हमारे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे हमने कोई फ़ाइल बनाई है, अगर हमने उसको डायरेक्टली ओपन करना है तो हम उसका एक शॉर्टकट बना लेंगे डेस्कटॉप पे। ठीक है, जिससे जो है हमें आसानी से उसको वो मिल जाए। और लिंक्स वगैरह भी जो होते हैं वो भी हम डेस्कटॉप पे शॉर्टकट के लिए, शॉर्टकट्स या लिंक्स जो है वो भी हम डेस्कटॉप पे सेव कर सकते हैं, ताकि माउस के एक सिंगल क्लिक से हम उसको ओपन कर सकें। ठीक है, you can save quite a bit of time and reduce the number of mouse clicks in a day by day creating desktop shortcuts for frequently used programs. कोई भी प्रोग्राम्स जो हमने पहले यूज़ किया हो उसको हमने बाद में जल्दी से यूज़ करना हो तो माउस का बार बार यूज़ करने से अच्छा हम उसको जो है एक ही बारी में डेस्कटॉप पे डाल देंगे और उसको जल्दी से ओपन कर लेंगे।
ठीक है तो इस चैप्टर में क्या दिया हुआ है? अरेंज द रिसाइज्ड हम जो है क्या कर सकते हैं? अरेंज कर सकते हैं डेस्कटॉप आइकन्स को, रिसाइज कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं डेस्कटॉप पे शॉर्टकट्स को, डिलीट कर सकते हैं डेस्कटॉप के आइकन्स को, है ना। Gain an understanding of common desktop icons. और क्या कर सकते हैं हम जो है डेस्कटॉप पे आइकन्स को जो है अंडरस्टैंड कर सकते हैं उनको। ओके, तो हमारे डेस्कटॉप पे कौन कौन से आइकन्स होते हैं मेन, जैसे ये हो गए सेम, ये हो गए, देखो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, है ना, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, अडोब रीडर। इसके जो लेफ्ट में ये ब्लू कलर का साइन बना है ना इस तरह का, ये दिखा रहा है कि हम ये है शॉर्टकट, कि हमने इसका शॉर्टकट बना रखा है। आपने मोबाइल फ़ोन्स में भी देखा होगा, उसमें भी ऐसा बन जाता है डेस्कटॉप पे जब ऑप्शन आता है क्रिएट शॉर्टकट का, ठीक है, तो ये वाला साइन बन जाता है। ओके, मुझसे अच्छे से बन नहीं रहा है अभी। और ये वाले भी देख लो, ये वाले भी हमारे जो है डेस्कटॉप आइकन्स हैं, recycle bin, local disk, net shortcut, sample Firefox, files वगैरह। ये भी क्या है हमारे, ये भी हमारे डेस्कटॉप आइकन्स है। इनको हम अरेंज कर सकते हैं, arranging and resizing desktop icons. इनको हम कैसे अरेंज कर सकते हैं, ये इंस्ट्रक्शंस दी हुई है, और इनको हम इस तरीके से, इस तरीके से अरेंज कर सकते हैं जैसे भी हम चाहते हैं। ओके, और ये दे रखा है कि क्रिएटिंग कि हम शॉर्टकट कैसे क्रिएट कर सकते हैं डेस्कटॉप पे। ओके, तो पढ़ते हैं सबसे पहले, और ये है क्लीनिंग द डेस्कटॉप. और हम डेस्कटॉप पे ची-, डेस्कटॉप से चीज़ों को, फोल्डर्स को, आइकन्स को कैसे डिलीट कर सकते हैं और वो डिलीट करके कहाँ जाती है, ठीक है, ये उसके बारे में दिया हुआ है हमारे आज के चैप्टर में। तो डेस्कटॉप तो आपको पता चल गया है ना, डेस्कटॉप आपको पता चल गया ये है, है ना बच्चे, डेस्कटॉप हमारा ये हो गया पूरा, एक सेकेंड, ये पूरा हमारा क्या हो गया, ये पूरा हमारा हो गया डेस्कटॉप। इसके अंदर जो चीज़ें हैं आइकन्स बोलते हैं इसको, ये हो गया हमारे डेस्कटॉप आइकन्स। तो अब हम देखते हैं प्रोग्राम्स। सबसे पहले ये आइकन्स है, ये इनके बारे में दे रखा है कि क्या क्या रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, कौन सा आइकन क्या रिप्रेजेंट करता है, ये आपके सिलेबस में है और मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड, ये 2007 भी हो सकता है, 8 भी हो सकता है, जो भी कोई सा भी हो सकता है, ठीक है।
कोई सा भी वर्जन हो सकता है <clears throat> माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का। तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है? ये आइकन ये रिप्रेजेंट करता है the icon to the left represent shortcut to various programs. जो मैंने आपको अभी बताया कि इसके लेफ़्ट में है जो दिया हुआ, ये क्या करता है? शॉर्टकट्स डिफाइन करता है वेरियस प्रोग्राम्स के। You can tell it its shortcut as it contains an arrow. ये एरो से वो किया हुआ है, डिफाइन किया हुआ है। देखो अभी दिखाती हूँ, ये वाला, दिस वन, ओके। अब है so if you were to delete the short, जब हम शॉर्टकट को जो है डिलीट करते हैं तो वो ओरिजिनल फाइल हमारी डिलीट नहीं हो सकती होती, वो बस वो शॉर्टकट डिलीट होता है, ओरिजिनल डिलीट नहीं होती, ठीक है। Double clicking on the relevant icon will launch the that program. जब हम डेस्कटॉप पे किसी डेस्कटॉप के किसी भी आइकन पे माउस के ज़रिए डबल क्लिक करते हैं तो वो ओपन हो जाता है और उसके अंदर जो फाइल्स या प्रोग्राम्स कुछ भी हो तो वो ओपन हो जाती है, जिसको हम यूज़ कर सकते हैं। For example if you double click on the icon to the left you will launch. अगर जो ये आइकन्स बने हुए हैं, जैसे हमारे पास कौन कौन से यहाँ पे दिए हुए, सॉरी, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दिया हुआ है, मोजिला फायरफॉक्स दिया हुआ है, तो अगर हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन के पे डबल क्लिक करेंगे तो वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। अगर हम मोजिला फायरफॉक्स पे क्लिक करेंगे तो इंटरनेट ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। अगर हम अडोब रीडर ओपन करेंगे तो ये क्या करेगा, ये फाइल्स को व्यू कराएगा हमें, ठीक है। ये है हमारे आइकन्स। अब है ये वाला आइकन सैंपल फाइल वाला, ये क्या करेगा, icons that show a page represent a file. जो आइकन एक पेज शो कर रहा होता है वो क्या करता है, वो फाइल को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। जब हम इस पर डबल क्लिक करेंगे इस आइकन पे तो ये वाली, ये जो है, ये फाइल जो है बहुत सारे प्रोग्राम को ओपन करेगी जो हमने पहले से क्रिएट किए हुए थे या इसमें पहले से थे। Okay, the picture of the left shows that the file was created in Notepad. ये क्या शो करा रहा है, ये लेफ्ट साइड में ये वाली पिक्चर क्या शो करा रही है, ये शो करा रही है कि ये नोटपैड है, ठीक है। और इसमें ऐसा एरो नहीं बना, इसका मतलब ये शॉर्टकट नहीं है, ये एक्चुअल फाइल है, जो एक्चुअल आइकन है, एक्चुअल फाइल है जो डेस्कटॉप पे सेव है।
तो जिस पे शॉर्टकट नहीं बना होता, अगर हम उसको डिलीट करते हैं वो तो वो सच में डिलीट हो जाती है। लेकिन जिस पे शॉर्टकट का साइन होता है, अगर हम उसको डिलीट करते हैं तो वो रियल में ओरिजिनल फ़ाइल उसकी जो है डिलीट नहीं होती है। अब नेक्स्ट है फोल्डर्स एंड ड्राइव्स। नेक्स्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट है हमारा folders and drives. Icon that show a folder represent a folder. जो आइकन जो है फोल्डर को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, जैसा कि आप देख रहे हो, तो इसके अंदर, इस फोल्डर के अंदर और फोल्डर बने होते हैं, उसके अंदर और आइकन्स बने होते हैं और उसके अंदर और फोल्डर के अंदर फाइल्स बनी हुई होती है। तो इसको क्या बोलते हैं? इसको फोल्डर एंड ड्राइवर्स बोलते हैं। ठीक है, जब हम इस पर डबल क्लिक करते हैं तो Windows Explorer window will open and you will see the contents of that folder. तो हमें उसके जो है कंटेंट्स मिलते हैं उस फोल्डर के। Similarly icons that show a hard disk will display the contents of that drive in Windows Explorer when you double click on it. जब हम इस पर डबल क्लिक करते हैं तो क्या होता है, हमारे कहीं लिंक्स भी ओपन होते हैं और हमारी फाइल्स भी ओपन होती है। नेक्स्ट है लोकल डिस्क सी। ये क्या करती है, फोल्डर्स एंड ड्राइवर्स, सॉरी हम इसके अंदर, हाँ, इसके लोकल डिस्क सी के अंदर भी जो है, इसके अंदर क्या होता है, जो कि मैंने, जैसा कि मैंने अभी बताया, इसके अंदर जो है लिंक्स वगैरह होते हैं जो डायरेक्टली जो है हमारे विंडोज़ एक्सप्लोरर को जो है ओपन भी करती है। ओके, नेक्स्ट है रिसाइकल बिन। ये एग्जाम में पूछ सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हमारे डेस्कटॉप पे दिया हुआ होता है रिसाइकल बिन। ये क्या करता है, अगर हमने कोई भी चीज़, कोई भी, चाहे वो गाना हो, चाहे वो सॉन्ग हो, वीडियो हो, ऑडियो हो, कुछ भी हो, है ना, ऑडियो सॉन्ग, ऑडियो सॉन्ग्स वगैरह की बात होगी, ऑडियो हो, वीडियो हो, पिक्चर हो, कुछ भी हो, फाइल हो, किसी चीज़ को भी हम डिलीट करते हैं तो हमारे डेस्कटॉप के रिसाइकिल बिन में वो चली जाती है। ये एक तरह का कूड़ेदान है हमारे कंप्यूटर का, कि जो भी हम उसको में डिलीट करते हैं, जो भी चीज़ हम डिलीट करते हैं वो रिसाइकिल बिन में चली जाती है। कई बार हम गलती से कुछ चीज़ डिलीट कर देते हैं तो हम रिसाइकिल बिन के ऊपर डबल क्लिक करके, जो ये आइकन बना होता है डेस्कटॉप पे, इस पर हम डबल क्लिक करके उसको जो है रिस्टोर भी कर सकते हैं अगर हमसे कुछ गलती से डिलीट हुआ है, और उसको एक बार चेक भी कर सकते हैं कि कुछ गलती से डिलीट तो नहीं हुआ है। फिर उसको एक फाइनल में उसको चेक करके हम उसको अच्छे से भी डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा रिसाइकिल बिन। ठीक है, ये एक वेस्ट पेपर बास्केट की तरह दिया होता है जैसा कि इसमें दिया हुआ है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा रिसाइकिल बिन।
ओके, तो नेक्स्ट जो है आप अभी इतना समझ लो, इतना लिख लो। अगले टॉपिक में मैं आपको बताऊंगी कि इनको अरेंज कैसे करते हैं, रिसाइकिल कैसे करते हैं, सॉरी रिसाइजिंग कैसे करते हैं, क्रिएट कैसे करते, शॉर्टकट क्रिएट कैसे करते हैं, डेस्कटॉप को क्लीनिंग कैसे करते हैं। ये होता है हमारे रिसाइकिल बिन से, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था। ठीक है, तो ये मैं आपको अगले अगले लेक्चर में समझाऊंगी। फ़िलहाल आप ये लिख लेना कि डेस्कटॉप आइकन्स क्या होते हैं, ये वाले देख लेना। Okay okay students, thanks for watching.